गरीबों के पास पैसा देना असल में शिर्फ गरीबों के लिए जरूरी नहीं है मद्यंबर के लिए भी जरूरी है क्यों? क्योंकि उससे क्या होगा कि जो मांग पैदा होगी उस मांग से कई तरह के आपके रोजगास्टे जनानोंगे अतंग बाद एक राजनेतिक समस्या है, उस राजनेतिक समस्या को जब आए एक सामरीक बाद मिलेटरी तरीका से आप खल करने की कोशिस करते हैं, तो पहले तो वो कभी भी समाधान नहीं होगा, तो यहां पर असल में देश के पुजीपतियों से मांग की गई थी, कि हमारे यहां बिजली है, सरक है, यह जितना जिसको आधारभूत संग्रचना बनाया जाए, उसमें आप भी आके अपना यह करो, योगदान करो, तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई, यह हम नहीं करेंगे, य नोट मिलता था, यही था था, लेकिन पत्थर फेकने के बदले में आपको घोली के सिकार होना पड़ेगा, तो कौन बेकुप जाके 500 रुपया, 1000 रुपया के लिए आपका पत्थर फेकेगा, आतंग बाद के साथ संबंद पैसे का नहीं होता है, आतंग बाद का मारा लगाने आया, आपने गोली मार दिया, ठीक है, तो कल क्या होगा, कि जब आप गोली मारते हो, तब क्या होता, इसकी प्रतिक्रिया होगी, ठीक है ना, तो अब क्या होगा, क्यूंकि असल में आप तय करते हो परिभासा क्या है, तो आप जो कर रहे हो क्या कानून हो गय आप में जो इक तरसे पूरे दुनिया में जो अर्थिक बंदी आई थी तो उसका असर हिंदुस्तान में भी था लेकिन हिंदुस्तान में कई कावणों से वह असर उतना ज्यादा नहीं पड़ा मनें आप कह सकते हैं कि जितना उधर असर हुआ था उस तो थोड़ा सा सम्हाल पाया था सरकार देश की कुछ आर्थिक संग्रचना इस तरह की है कि उसमें उसका असर थोड़ा सिमित है लेकिन ये बात सच है कि असल में आर्थिक मंदी के बाद से लगातार जो दुनिया में संकट रही है पुजी-पतिवर का वो रहा है कि असल में उसको मुनाफ़ा का जो रेट है मुनाफ़ा का रेट गिरने का एक जनरल संकट है उसके पास ये संकट हिंदुस्तान में भी रहा और हिंदुस्तान में एक जो बड़ा प्रावलम आ गया था वो है कि असल में सरकार बाजार तेयार करने के लिए इंफ्रस्ट्रेक्टर प्रोजेट के नाम पर ज समधन इस रूप में था कि अगर आप बैंक से लगातार अगर आपका पैसा लेते रहेंगे और उसको नन पर्फिर्मिंग एसेट बोलते हैं लोग उसमें अगर डालते रहेंगे तो एक समय में क्या होगा कि बैंक के लिए काम करना मुस्किल हो जाएगा क्योंकि पैसा कि जितनी तर्क सामने दिये गया थे वह अक्चली मकसद था नहीं है सच्चा यह था कि असलों करने नहीं नहीं तो हो गया लेकिन असलों बैंक में पैसा नहीं है ठीक है वो दे दिया है उनके जो भी मित्र हैं और खासकर यह गवर्मिंट आने के बाद उसमें थोड़ा बैंक का अध्यान है उस समय और जाली नोट का यह था जीरो पॉइंट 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 जीरो थीफाइफ परसें यह वह अर्बिया के अकलन है मतलों मैं यह कहना चाहता हूं कि यह एक परसें भी नहीं था ठीक है सेकेंड मामला है कि आतंग बाद के साथ संबंद पैस नहीं करेंगा ठीक है तो यह क्या हुआ हमारे इससाब से सरकारी आतंग अब इसको लेकर कोई नारा लगाने आया अपने गोली मार दिया ठीक है तो कल क्या होगा कि जब आप गोली मारते हो तब क्या होता इसकी प्रतिक्रिया होगी ठीक है ना तो आब क्या होगा कि क्योंक लोगों ने जो कियँ हो अतंग भाद हो गया तो पहला बात यह है कि आतंगORDका मतलब यह समझता है मिकसी को मरने और मानने में बहुत सुख होता है यह अहिंगए है खासका मरने केमाराइ नो इंसान ऐसा है ना कि ओभ जाकर किसी को मार सकता है लेकिन खुद भी मरने के सब्सक्уса में रहा रएगा यहालस करना नहीं हो यह पूरा इतिहास गवाँ है इसलिए आतंगबात के साथ उसका कोई संबन्द वैसे भी नहीं था जैसे आप कस्मिर को भी you उसके बाद से क्या वहांपर, जिसके लोग आतंकबदी गति गति मी ती बोलता है क्या वह अतंक बादी गति कम हुआ, नहीं हुआ हो, यह गलत बात है, ये बिकुप ही तो यह तो इसका कोई मतलब ही नहीं था यह इनका राजनिती सेख नहीं का था तीसरा जो यह लोग बोल रहे थे और उसमें कुछ हद तक दम है उनका एक मकसद है कि असलों में आज के समय जो है दुनिया वह ऐसले फाइनन्स कैपिटिल का समय है यह उद्योगपती राज नहीं करता है बैंक की जो पूजी है वो पूरे दुनिया को राज करता है तो कि जितने चीजे बैंक के ट्रांजेक्शन के जैसे होगा तब क्या होगा कि उनके लिए फाइडा है ठीक है तो वो चाहते थे कि एक फॉर्मल एकॉनोमी जादा सेप है तो क्या जो सरकार का नहीं हुआ है यह इसलिए नहीं हो पाया कि आपकी देश की जो अर्थनिती है जैसे हमारे यहां एक बड़ा सिक्संस के है छोटे उत्पादक है स्मॉल प्रोडिशर्स हैं ठीक है कि यह अमरिका जैसे कंट्री नहीं है यूरोप जैसे कंट्री नहीं है वहाँ एक अलग तर नहीं है उसमें भी सफल नहीं हुई लेकिन आप यह बोल सकते हैं उसका एक मकसद था सेकेंड जो मामला है कि इससे एक फाइदा जो गवर्मेंट को मिलता है कि अपने यहां क्या है कि हमारा अगर आप टैक्स सिस्टम को देखेंगे सारे चीज़ों में देखोगे कि हम टैक्स समें बहुत कम है जितने टैक्स लेते हैं वो इंडरेक्ट टैक्स लेते हैं इंडरेक्ट टैक्स मतलब जंता के उपर आप आप जैसा आपके ट्रॉल का धीक लीजिए 18 रूपिया का अंतराश्ची वाजार में इसकी कीमत है उसको जो आप सोधन करते हैं एक रूपि कि ने देश की कमर तोर दिया तो विवस्ता भी तो डोग गया GDP मायनस में चले गए यह नोडबंदी की बतुलत से नोडबंदी क्या होता है कि असल में पहले से जो निशन्स है पहले से और कई कारोन से कंडिशन्स खराबती अभी मैं उसका जिकर करूंगा लेकिन नोडबंद किया तो पहला तो असर हुआ कि जिनके पास कम पूजी होती है जब उनके पास 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन या एक महिना अगर उनका काम नहीं चलेगा तो उनके लिए वापस पूजी कठा करके काम चलाना मुश्किन होता है इसलिए उसका एक लॉंग टर्म इंपेक्ट का है कि अस छोटे कारोवार के उप़र जो लोग निर्भर है तो जो सामान की मांग करते हैं ठीक है उसकी उत्पादन भी कम हो जाए गया गरेबों के पास पैसा देना असलमें सिर्फ गरीबों के लिए जरूड़ नहीं है मध्यंबर के लिए भी जरूरी है क्यों कि उससे क्या होगा कि जो मांग पैदा होगी उस मांग से कई तरह के आपके रोजगा स्टेजन होंगे तो इसलिए क्या है कि नोडबंदी ने बड़ा कदम लिया था कि छोटे उद्ध्यों को थोड़ा कवा करने के एक दिसा में कदम कि नोडबंदी था को यह समझना है कि आप किसे नजर से देखते हो अगर जनता के नजर से देखो तो इस पूरी तरह बेकार है लेकिन अगर सासक के नजर से देखो क्योंकि वो तो जनता के लिए किया नहीं था और जिस मकसद से किया था उस मकसद में थोड़ा कामयाब जरूर हुआ मुझे दो ही चीज कहना है कि ये हिंदुस्तान में बहुत सारे लोग ये बात नहीं जानते हैं कि जब 47 में अंग्रेज चले गए तो यहां पर असल में देश के पुझीपतियों से मांग की गई थी कि हमारे यहां बिजली है सरक है यह जितना जिसको आधारभूत संग्रचना बनाया जाए उसमें आप भी आके अपना ये करो योगदान करो तो उन्होंने कहा कि नहीं भाई यह हम में इतने साल का पैसा लगा, यह बनने के बाद आप कहार कि अब सरकार को क्या ज़रत है अब यह पुझीपतियों को देढें, पहलो दिसको आतको समझना है, दूसरी बात है निजी करन की सबसे ज्यादर रुकसान में असल में समाज को है। समाज को समझाने की जो़रत है, क प्राइबेट डाक्टर भागें ठीक है गोर्मेन डाक्टर नौकरी करने के डर से हो या जैसे भी वह आप बचे रहें तो आप जो है जब यह निजी करन करते हो तो असल में क्या को टते हैं समाज को जो सार्भी जो प्राइमेट हॉस्पिटल बनते हैं उसके लिए असल में ग्रहा को पैदा कर देती है सरकारी कर्मचारिया को बोलते हैं वहाँ इलाज करो है ठीक है दूसरा जमीन से सुरू करके सारे चीजों में उनको सोलेद भी दे जाती है बैंक का भी कर्जा उनको बड़ा परसेंटेज जो है पहले ही दे दिया जाता है तो एक तरह से क्या है हम इसको बोलते हैं सार्वेजन उद्यम रहेगा और नीजी लूट रहेगा कई ज़गा यह कह रहा है कि हम सीधा ही लूटेंगे जिस सेक्टर के आप बात कर रहे थे जिस बंदरगा है यह बुलता है कि अर्थनीत में रन नितिक छेतर है आपकी देश के एकोनोमी को आप करते हैं कर सकते हैं ठीक है जहां चाहें भुकमरी पैदा कर सकता है रेलवे जब अंग्रेजों ने बनाया था उसका मकसद था कि य सेना का संचालन करना 1857 से उन्होंने समझा था कि अगर हम ज्यादा से मात्रा में वह नहीं ले आते हैं क्या कहता है सेना अगर जल्दी नहीं पहुंचा पाएंगे तो लड़ाई हा जाएंगे अब वैसे रन नितिक छेतर को भी निजी कंपनियों के हाथ में देने का मतलब ह हुआ कि असल में आपने देश के एकॉनमिक जो सवरेंडिटी है उसको ही खतम कर रहा है और इसका खामियादा समाज को भुगतना पड़ेगा जो अल्लेडी सूरू हो चुका है कि प्लैटफोर्म का टिकेट कई जब 50 रुपया कर दिया है जो लावकरी रूट नहीं रहेग जैसे हम लोग 5-6 रुपया में कहीज़े कर सफर करते हैं लोकल ट्रेल्स में वह सब को धिरे-धिरे घाटा हो रहा है घाटा हो रहा है चिल्ला के उसको बंद करवाए जाएगा